आजकल आपको कई घर की छत के ऊपर हनुमानजी का झंडा लहराता हुआ दिख जाएगा। अक्सर ज्योतिषी भी आपको इसके बारे में बात करते हुए मिल जाएंगे। असल में हम खुद ने भी अपने घर की छत पर हनुमानजी का झंडा लगाया हुआ है। माना जाता है कि घर की छत पर हनुमानजी का झंडा लगाना काफ़ी अधिक शुभ माना जाता है। इसके कई सारे फायदे हैं। यदि आपने अभी तक अपने घर की छत पर हनुमानजी का झंडा नहीं लगाया है तो इसके फायदे जानकर शायद आप भी अपना विचार कर लें। तो आइए जानते हैं। हालांकि आप ओम का झंडा या श्रीराम का झंडा भी लगा सकते हैं। कई लोग अपनी पसंद के अनुसार अलग-अलग देवताओं का झंडा भी लगवाते हैं। घर में सुख आता है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि यदि आप हनुमानजी का झंडा अपने घर की छत पर लगाते हैं तो ऐसा करने से आपके सारे दुख दूर होते हैं और आपके घर में सुख का वास होता है। यह आपकी समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। नंबर एक, दैवीय कृपा होती है। घर की छत पर भगवा झंडा या फिर हनुमानजी का झंडा यदि आप लगाते हैं तो इसकी वजह से आपके ऊपर दैवीय कृपा होती है। भगवान आपके जीवन की समस्याओं को दूर करने में बहुत हद तक आपकी मदद करने का काम करते हैं। दैवीय कृपा यदि आपको भी चाहिए तो यह उपाय आपको ज़रूर ही करना चाहिए। नंबर दो, दरिद्रता दूर होती है। घर की छत पर यदि आप भगवा झंडा लगाते हैं तो इससे आपके घर की दरिद्रता दूर होती है। घर के अंदर यदि कोई बुरी ऊर्जा की वजह से बिजनेस ठप्प हो चुके हैं तो उनको वापस शुरू होने में काफ़ी हद तक मदद होती है। कई लोग इसको अपने घर में समृद्धि के लिए भी लगाने का काम करते हैं। नंबर तीन, नकारात्मक ऊर्जा नष्ट होती है। दोस्तों, यह भी माना जाता है कि जिस झंडे पर स्वास्तिक या फिर ओम का चिन्ह बना होता है उसको घर की छत पर लगाने से आसपास की बुरी ऊर्जा नष्ट होती है। घर के अंदर या आसपास बुरी ऊर्जा का होना काफ़ी अधिक डेंजर होता है। यह आपको किसी भी तरह से नुकसान करने वाला सौदा होता है। नंबर चार, केतु और मंगल दोष होता है दूर। दोस्तों, यदि आपके यहाँ पर केतु और मंगल दोष है तो भी आपको अपनी घर की छत पर भगवा रंग का झंडा या फिर हनुमानजी का झंडा लगाना चाहिए। ऐसा करने से केतु और मंगल दोष दूर होता है और आपको शुभ फल मिलने के चांस काफ़ी अधिक बढ़ जाते हैं। नंबर पाँच, शत्रु बाधा दूर होती है। यदि आपके घर की छत के ऊपर भगवा रंग का झंडा लगा हुआ है तो इसकी वजह से आपके यहाँ पर शत्रु बाधा नहीं होती है। यदि आपको शत्रु परेशान कर रहे हैं तो आप यह उपाय कर सकते हैं। शत्रु धीरे धीरे दूर हो जाएंगे।
नंबर छः, बुरी नज़र से बचाता है। घर की छत पर हनुमान जी का झंडा लगाने से आपका घर बुरी नज़र से बचा रहता है। किसी की आपके घर के ऊपर बुरी नज़र नहीं पड़ती है। यदि पहले से ही आपके घर के ऊपर किसी की बुरी नज़र पड़ गई है तो आप यह उपाय कर सकते हैं। बुरी नज़र दूर होगी। नंबर सात, रोगों को दूर करता है। माना जाता है कि घर के ऊपर भगवा रंग का झंडा लगाने की वजह से रोग दूर होते हैं। आपके घर में यदि बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही है तो आपको यह उपाय ज़रूर ही करना चाहिए। आपकी काफ़ी मदद होगी। नंबर आठ, हनुमान जी की कृपा प्राप्त करने के लिए। यदि आप हनुमान जी की कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो भगवा रंग का झंडा आपको मंगलवार के दिन लगाना चाहिए, जिससे कि आपके ऊपर हनुमान जी की विशेष कृपा बनी रहेगी। नंबर नौ, घर के सदस्यों के बीच बढ़ता है प्रेम। दोस्तों, घर की छत पर भगवा झंडा लगाने से घर के सदस्यों के बीच प्रेम के अंदर बढ़ोतरी होती है। और यदि घर के सदस्यों के बीच मनमुटाव रहता है तो आपको यह झंडा ज़रूर ही लगाना चाहिए। घर में शांति बनी रहेगी। नंबर दस, ऊंचा होना चाहिए झंडा। दोस्तों, घर की छत पर लगाया जाने वाला झंडा सबसे ऊंचा होना चाहिए। यदि दो मंजिला मकान है तो मकान के सबसे ऊपर वाले हिस्से के अंदर आपको झंडा लगाना चाहिए। नीचे झंडा लगाना अशुभ माना जाता है। नंबर ग्यारह, कटा फटा नहीं होना चाहिए झंड। घर की छत पर झंडा लगाते समय इस बात का भी आपको ध्यान देना चाहिए कि झंडा कहीं से कटा फटा नहीं होना चाहिए। यदि ऐसा हो गया है तो झंडे को बदल देना चाहिए। घर की छत पर भगवा झंडा लगाते समय ध्यान देने वाली बातें। शुभ मुहूर्त, भगवा झंडा लगाने के लिए शुभ मुहूर्त देखना चाहिए। दिशा, झंडा हमेशा वायव्य कोण में लगाना चाहिए। ऊंचाई, झंडा इतनी ऊंचाई पर लगाएं कि वह आसानी से दिखाई दे। सफाई, झंडा हमेशा साफ सुथरा रखें और फटा हुआ झंडा न लगाएं। सम्मान, झंडे को हमेशा सम्मान के साथ रखें।